बार बार जुकाम होने पर क्या करें? बार बार खांसी जुकाम होना एक अफसोसनाक और तंग करने वाले अनुभव हो सकता है, जिससे आपकी दिनचर्या और स्वास्थ्य पर असर पड़ सकता है। सर्दी होना तो सामान्य है, परंतु अगर यह बार बार हो तो यह आपके जीवन को प्रभावित कर सकता है। इससे बचने के लिए स्वस्थ जीवनशैली अपनाना अत्यंत महत्वपूर्ण है। सही आहार, पर्याप्त पानी पीना, नियमित व्यायाम और पूरे नींद का पालन करना बहुत ज़रूरी है। साथ ही ह्यूमिडिफायर का इस्तेमाल करना और साफ सुथरे माहौल में रहना भी सर्दी जुकाम से बचाव में मदद कर सकता है। इस वीडियो में हम बार बार जुकाम होने पर क्या करें बताएंगे और साथ ही यह भी बताएंगे कि किस विटामिन की कमी से जुकाम होता है। बार बार जुकाम होने के कई कारण हो सकते हैं, जो व्यक्ति की आरोग्य स्थिति, पर्यावरण और उनकी आदतों पर निर्भर करते हैं। कुछ सामान्य कारण जो बार बार जुकाम का कारण बन सकते हैं। एयरबोर्न ट्रांसमिशन, जब कोई संक्रमित व्यक्ति खांसता है, छींकता है या बोलता है तो हवा में छोड़ी गई बूंदों को सांस में लेना वायरस के फैलने का एक आम तरीका बन जाता है। सीधा संपर्क, शारीरिक निकटता भी एक भूमिका निभाती है। वायरस आसानी से हाथ मिलाने या पहले से ही सर्दी से पीड़ित व्यक्ति के साथ बातचीत करने जैसी गतिविधियों के माध्यम से फैलता है। साझा वस्तुएं, रोजमर्रा की वस्तुएं अनजाने में वायरस की वाहक बन जाती हैं। बर्तन, तौलिए, खिलौने या फोन जैसी साझा वस्तुएं संभावित रूप से संक्रामक एजेंट को ले जाती हैं और स्थानांतरित करती हैं। सेल्फ कंटेमिनेशन, व्यक्तिगत आदतें संचरण चक्र में योगदान करती हैं, क्योंकि वायरस के संपर्क में आने के बाद किसी के मुंह, नाक या आंखों को छूने से शरीर में इसके प्रवेश में आसानी हो सकती है। एलर्जी, कई लोगों को एलर्जी से भी जुकाम हो सकता है। यह आमतौर पर धूल, धूम्रपान या धूल युक्त पदार्थों के संपर्क में आने पर होता है। मौसम परिवर्तन, मौसम के परिवर्तन के साथ जुकाम का खतरा भी बढ़ता है। ठंडी, गर्मी या मौसम के अन्य परिवर्तन से शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली कमजोर हो सकती है, जिससे जुकाम हो सकता है। यदि आपको बार बार सर्दी का अनुभव हो रहा है तो लक्षणों को कम करने और अपनी प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ावा देने के लिए आप कई चीजें कर सकते हैं। अच्छी स्वच्छता बनाए रखें। अपने हाथ नियमित रूप से साबुन और पानी से धोएं। अपने चेहरे, विशेषकर अपनी नाक और मुंह को बिना धोए हाथों से छूने से बचें। हाइड्रेटेड रहे। हाइड्रेटेड रहने और अपने शरीर को ठीक से काम करने में मदद करने के लिए खूब पानी पिएं। संतुलित आहार, आवश्यक पोषक तत्व प्रदान करने के लिए फलों, सब्जियों, साबुत अनाज और लीन प्रोटीन से भरपूर संतुलित आहार का सेवन करें। पर्याप्त नींद, सुनिश्चित करें कि आपको पर्याप्त गुणवत्ता वाली नींद मिले, क्योंकि यह एक मजबूत प्रतिरक्षा प्रणाली को बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है।
नियमित व्यायाम, समग्र स्वास्थ्य और प्रतिरक्षा कार्य को समर्थन देने के लिए नियमित शारीरिक गतिविधि में संलग्न रहें। तनाव का प्रबंधन करें। तनाव कम करने वाली तकनीकों जैसे ध्यान, गहरी सांस लेना या योग का अभ्यास करें। धूम्रपान से बचें और शराब सीमित करें। धूम्रपान और अत्यधिक शराब का सेवन प्रतिरक्षा प्रणाली को कमजोर कर सकता है, इसलिए धूम्रपान छोड़ने और शराब का सेवन सीमित करने की सलाह दी जाती है। गर्म और शुष्क रहें। ठंड से बचने के लिए दो तीन लेयर कपड़े पहनें और अत्यधिक ठंड की स्थिति से खुद को बचाएं। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें और ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।